Good evening friends, this is Anil and welcome to SUN 7H. दोस्तों देखिए यहाँ पे बड़ी खबर निकल करके सामने आ रही है दोस्तों। बीपीएससी में अभ्यर्थियों को फ़ोन आ रहे हैं दोस्तों कि आपको मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा, आपको इतना पैसा देना होगा दोस्तों। इस तरह की बातें की जा रही हैं। यहाँ पे देखिए मोबाइल नंबर ये आपका दिया गया है और इस मोबाइल नंबर से अभ्यर्थियों की कॉल आ रही है। मेरिट लिस्ट में अपना नाम चाहते हैं तो बीस हज़ार रुपये ऑनलाइन पेमेंट करें। दोस्तों इस तरह का कॉल आ रहा है अभ्यर्थियों को। हेलो, मैं बीपीएससी ऑफिस से बोल रहा हूँ, आपका नाम है, आपका नाम बता रहा है दोस्तों, आपका जो भी नाम है वो नाम आपको बता रहा है और वो भी सही, पिता का नाम वो भी सही बता रहा है। अगर आप मेरिट में आना चाहते हैं तो बीस हज़ार रुपये ऑनलाइन पेमेंट करें। तीसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति पुनर्परीक्षा में शामिल अभ्यर्थियों के पास इन दिनों ऐसे कॉल आ रहे हैं दोस्तों। कई अभ्यर्थियों को मोबाइल नंबर ये दिया हुआ है, इसी से कॉल आया है। जब सामने से अभ्यर्थियों ने संपर्क करने का प्रयास किया तो नंबर कवरेज एरिया से बाहर बताने लगा। वहीं ट्रू कॉलर पर यह नंबर बोर्ड ऑफिस पटना के नाम से सेव बता रहा है दोस्तों। अभ्यर्थियों को चिंता है कि उनका डाटा लीक कैसे हुआ है। BPSC TRE 3.0 की जो परीक्षा है दोस्तों, वो पहले भी आपका अनियमितता के कारण रद्द की गई थी। ये पुनर्परीक्षा हुई थी दोस्तों और पुनर्परीक्षा में फिर से अभ्यर्थियों का के पास फ़ोन कॉल्स आ रहे हैं और जो भी डेटा वो बता रहा है वो बिल्कुल सही सही बता रहा है दोस्तों। इसी महीने 19 से 22 जुलाई तक मुजफ्फरपुर सहित राज्य के 27 जिलों में संचालित हुई थी। परीक्षा खत्म होने के बाद अभ्यर्थियों को मेरिट में आ, लाने के लिए लगातार कॉल आ रहे हैं, जिससे अभ्यर्थी डरे सहमे हुए हैं। इस तरह के कॉल पर अभ्यर्थियों का कहना है कि कहीं बीपीएससी के कर्मचारी और शिक्षा विभाग के कर्मचारी तो नहीं डेटा लीक कर रहे हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि कहीं अंदर ही अंदर मेरिट घोटाला ना हो जाए। एक तो परीक्षा के दौरान बहुत जगहों से सेंटर मैनेज करने की शिकायत मिली, तो कुछ केंद्रों पर फर्जी परीक्षार्थी भी धराए थे दोस्तों। अभ्यर्थियों ने मांग की है कि इस तरह के मामलों की गंभीरता से जांच कराई जाए दोस्तों। यहाँ पे देखिए अभ्यर्थियों को डर है कहीं अंदर ही अंदर मेरिट घोटाला ना हो जाए दोस्तों। और ये काफ़ी अनियमितताएं टीआरई 3 में हुआ था दोस्तों और उसके बाद एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिया गया था और फिर से वही सब कुछ सामने आ रहा है। अभ्यर्थी लगातार इसके विरुद्ध सोशल मीडिया पर सरकार को टैग करते हुए सवाल कर रहे हैं, लेकिन कोई सुनने वाला नहीं है।
डिजिटल प्लेटफॉर्म एक्स सहित अन्य माध्यमों से नाराज़गी भी जता रहे हैं। शिक्षक अभ्यर्थी प्रियंका का कहना है कि बीते दिनों मोबाइल नंबर इतना से कॉल आया था, उधर से कॉल करने वाला खुद को बीपीएससी का अधिकारी बता रहा था। उसने प्रियंका के माता पिता का नाम और उसकी जन्म तिथि भी बता दी। उसके बाद कहा कि आप मेरिट में नहीं आ रही हैं, यदि मेरिट में आना है तो बीस हज़ार रुपये फ़ोन पे करने होंगे। इसी तरह का कॉल सुनील नाम के शिक्षक अभ्यर्थी को भी आया, उनसे भी मेरिट में आने के लिए पैसे की डिमांड की गई। आखिर बीपीएससी में इतनी अनियमितता कैसे हो रही है कि जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं उनका डेटा कैसे लीक हो रहा है और इस तरह के लगातार फ़ोन कॉल्स आ रहे हैं दोस्तों। आखिर ये कहीं ना कहीं आयोग के ऊपर भी एक प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। बहरहाल आप क्या सोचते हैं इस वीडियो में के कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा कि बातें सिस्टम तक पहुँचे और सिस्टम इसके ऊपर कोई ना कोई कार्रवाई ज़रूर करे। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आप SUN 7H के साथ बने रहें।